Hello my dear friends and students, welcome back to my channel English with NK Prajapat. आज के इस वीडियो में हम जो हमने पोइम हमारी कंप्लीट कर ली थी, पांचों पोइम, उनके हम Poetry Passage स्टार्ट करेंगे। और ये Poetry Passage आपके एग्ज़ाम में सेक्शन सी में 2 आएंगे, 2 में से आपको एक करना है और एक कंप्लीट करने पर आपको 4 मार्क्स मिलेंगे, 4 नंबर मिलेंगे। Poetry Passage मतलब पोइम की 4 लाइन दी हुई होगी और उसके नीचे 2 क्वेश्चन होंगे। उस क्वेश्चन को आपको उन दी हुई 4 लाइनों में से पहचान कर आपको आंसर देने हैं, उसके आपको 4 मार्क्स मिलेंगे। एक क्वेश्चन जो होगा वो 2 मार्क्स का होगा। ओके, तो देखते हैं किस तरह से आएंगे आपके Poetry Passage. यहाँ पर मैंने आपको पोइम नंबर फर्स्ट जो है हमारी Noble Nature, उसमें से मैंने यहाँ पर 2 Poetry Passage लिखे हैं और उसको समझाने की कोशिश की है आपके लिए। Okay, let's start. RBSE class 12th English poetry passage. कितने मार्क्स के? 4 marks. It is not growing like a tree in bulk doth make man better be, or standing long on an oak 300 year to fall along at last dry bald and sere. मैं इसका मीनिंग नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने ये पोइम जो है कंप्लीट कराई है, बोर्ड पर लिखकर मीनिंग इसका बताया, आपको समझाया है। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर पोइम्स लिखा हुआ Class 12th, वहाँ पर विजिट करके ये देख लो और इस पोइम का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। Okay, question number first, which tree is here mentioned by the poet. यहाँ पर मैंने क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा दिए हैं, आपके पेपर में 2 क्वेश्चन आएंगे, दोनों ही 2-2 नंबर के होंगे। Which tree, कौन सा पेड़, is here mention, यहाँ पर मेंशन हुआ है बाय the poet, कवि के द्वारा इस पोइम में किस पेड़ के बारे में जिक्र हुआ है। तो क्वेश्चन समझ में आना और उस क्वेश्चन के टेंस के अकॉर्डिंग वापस आंसर लिखना, ये इंपॉर्टेंट होता है। तो देखते हैं, तो which tree, oak tree या an oak tree is here mentioned by the poet. Question is written in passive, question passive में लिखा हुआ है। Is am are plus verb की third form by plus subject आ रहा है यहाँ पर, तो वापस हमें पैसिव में ही बनाना है, तो हमने भी यहाँ पर is am are plus verb की थर्ड फॉर्म बाय प्लस यहाँ पर लिख दिया वापस। Okay, mention the qualities features of an oak. एक बलूत का जो पेड़ होता है उसकी क्वालिटीज क्या होती है, उसकी विशेषता क्या होती है। तो देखो यहाँ पर जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या था, कौन सा पेड़, एन ओक। अब यहाँ पर फीचर बताने हैं क्या क्या एक ओक के पेड़ की जो विशेषता होती है, इस चार लाइनों में क्या क्या दिया हुआ वो लिखना है। एन ओक is big, एक जो बलूत का पेड़ होता है वो बड़ा होता है इन साइज, आकार में, जो हमारे पोइम में क्या वर्ड आया है, बल्क, आकार में बड़ा होता है। एंड स्टैंडिंग, और खड़ा रहता है 300 ईयर्स, 300 सालों तक खड़ा रहता है। ये इसके फीचर है, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है स्टैंडिंग लॉन्ग और 300 ईयर्स, और बड़ा होता है, not growing like a tree, यानी एक पेड़ के समान बड़ा नहीं होना, इन बल्क यानी बड़े आकार में है, ये बड़े आकार वाला ये एक पेड़ है, इसके यहाँ पर फीचर दिया हुआ है, क्वालिटी दिया हुई है। नेक्स्ट है mention the condition of an oak at the last, at the end of the poem, sorry at the end of the lines. इन चार लाइनों में अंत में जो ओक के पेड़ की कंडीशन क्या हो जाती है, या क्वेश्चन ये भी बन सकता है what happen the oak in the end, अंत में ओक पेड़ की क्या कंडीशन हो जाती है ये बताना है हमें। The oak, यहाँ पर जैसे देखो एक इजी सेंटेंस, सिंपल सेंटेंस बनाने के लिए वो पैसिव में था फर्स्ट क्वेश्चन, इसलिए पैसिव में बनाया। एक सिंपल सेंटेंस को बनाते समय हमें सबसे पहले सब्जेक्ट की जरूरत होती है। The oak हो गया, फॉल्स गिर जाता है, at the last, in the end, as a log, एक लट्ठे के समान, है ना। ये देखो फीचर यहाँ से लिख रहा हूं मैं कि एक लट्ठे के रूप में गिर जाता है, सूखकर, ड्राइड यानी सूखकर, विदाउट लीव्स, बिना पत्तियों का होकर गिर जाता है, बाल्ड जिसे कहते हैं, एंड सीयर, मुरझा कर गिर जाता है। ये इसकी अंत में उस पेड़ की हालात जो है, जो पोइम की लाइंस में थी, उसको हमने मेंशन किया। ओके, एक है कि इस चार लाइनों में क्वेश्चन लिखा नहीं, थोड़ी जगह नहीं थी इसलिए, कि इस चार लाइनों में कवि मानव को या हमें किसके समान नहीं बनने के लिए कह रहे हैं या कैसा नहीं बनने के लिए कहा जा रहा है। A man should not be, एक व्यक्ति को नहीं होना चाहिए ग्रेट, महान, एक व्यक्ति को महान नहीं बनना चाहिए, लाइक एन ओक, एक बलूत के पेड़ के समान नहीं बनना चाहिए, इन एज, उम्र में, साइज में, यानी एक बलूत का पेड़ की साइज होती है और वो 300 सालों तक जीता है, तो उसके समान हमारी आयु लंबी नहीं होनी चाहिए और ऐसी आयु लंबी करके हमें महान नहीं बनना है। ये हमने पोइम में भी पढ़ा था। नेक्स्ट पोइम की, a lily of a day is fairer far in May, although it fall and die that night, it was the plant and flower of light. In small proportion we just beauty see, and in short measures life may perfect be. Okay, question first, which thing of nature is mentioned here? प्रकृति की कौन सी चीज का यहाँ पर मेंशन हुआ है? A lily is mentioned here.
एक लिली का जो पुष्प है, पौधा है, उसको यहाँ पर मेंशन किया गया है। इन फर्स्ट 4 लाइन, पहली 4 लाइनों में ओक ट्री, बलूत के पेड़ का जिक्र हुआ है और लास्ट जो 4 और 5 लाइन्स है उनमें लिली जो एक फ्लावर है उसका मेंशन हुआ है। How long life does a lily live? एक लिली जो है वो कितना लंबा जीवन जीती है या उसकी एज क्या होती है? Life of lily is only for one day. Lily का जीवन कितने दिन का होता है? एक दिन का होता है। And dies on the same day, और उसी दिन वो मर जाती है। मरना मतलब होता है मुरझा जाना, गिर जाना। ओके, तो ये हुआ इसका answer. Mention the features of the lily. Lily की क्या फीचर्स है, विशेषता है इन लाइनों में, वो जिक्र करना है। The lily is the plant and flower of light. ये लिली जो है वो एक उजाले का पौधा और पुष्प है। उजाला मतलब हैप्पीनेस, खुशी का है, आनंद देने वाला ये एक पौधा है। इन इट्स स्मॉल लाइफ, अपने छोटे से जीवन में, इसके छोटे से जीवन में, इस पुष्प के, लिली के छोटे से जीवन में, we see only its beauty, हम केवल इसकी सुंदरता को देखते हैं। उसकी सुंदरता को देखते हैं मतलब हम सकारात्मक बनते हैं, पॉजिटिव होते हैं उनकी उस छोटे से जीवन को देखकर कि एक दिन की अवधि में ही ये छोटा सा पुष्प जो है लोगों को आनंदित कर देता है, खुश कर देता है। उधर दूसरी तरफ वो एक बलूत का पेड़ 300 सालों तक जिंदा रहने पर भी निरर्थक रहता है, यूजलेस रहता है। In its small life and humans life become perfect, और मानव जीवन भी जो है वो परफेक्ट बनता है इससे या इसकी फीचर में ये लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये आज हमने फर्स्ट Poetry passage जो किस पोइम से लिया हमने, फर्स्ट पोइम से। ओके, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Poetry passage के साथ आपसे मिलेंगे। Thank you for watching this video. Have a good day.